दोस्तों बात करने वाले हैं Indiabulls housing finance के बारे में। आप जानते हैं कि जिस तरीके से दो सौ पचास रुपये के आसपास तक ये stocks हम लोगों को मूव करता हुआ नजर आया था, वहाँ से जिस तरह की गिरावट अभी हमें कंपनी के अंदर दिखाई दे रही है, देखिए एक इंपॉर्टेंट लेवल हमें इस stocks के अंदर फिलहाल में दिखाई दे रहा है, तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा सतर्कता की इस समय हम लोगों को ज़रूरत है। देखिए वो लेवल कौन सा होने वाला है। देखिए आपने देखा कि दो सौ ग्यारह रुपये के, के आसपास इस समय स्टॉक आपको ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। आज भी आपको इसके अंदर गिरावट देखने को मिली है। देखिए stocks ऊपर तो जाने की कोशिश कर रहा है, बट वापस से हम लोगों को जो इस समय इसके अंदर गिरावट दिखाई दे रही है, तो इस चीज़ को आपको कभी भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। देखिए लगभग पाँच दिनों के अंदर जिस तरीके का मोमेंटम हमें कंपनी के अंदर दिखाई दे रहा है, ऊपर के लेवल से लगातार stocks के अंदर हम लोगों को कमजोरी का सिलसिला बनता हुआ नजर आ रहा है। अगर एक महीने का चार्ट पैटर्न देखेंगे ना तो stocks के अंदर आपको कमजोरी ही दिखाई दी है। वैसे तो दोस्तों हमेशा ये stocks, ये कंपनी जिस तरीके से इसके अंदर हम लोगों को कारोबार दिखाई देता है, हमारी सोच के विपरीत इसके अंदर काम होता हुआ नजर आता है। अगर हम सोचते हैं कि इसके अंदर गिरावट देखने को मिलेगी तो वापस से इसके अंदर हम लोगों को ऊपर के लेवल दिखाई देने लगते हैं, और जब हम सोचते हैं कि stocks ऊपर जाएगा तब इसके अंदर गिरावट का मोमेंटम दिखाई देने लगता है। तो ये चीज़ भी आपको कभी भी इग्नोर नहीं करनी चाहिए। बट अगर देखें तो पिछले एक महीने से जिस तरीके का मोमेंटम हम लोगों को दिखाई दे रहा है, तो कहीं ना कहीं हम लोगों को ये नेगेटिव जो है इस समय इसका ट्रेंड दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से अगर पिछले छः महीने का चार्ट ऑब्जर्वेशन करेंगे ना, तो उस समय अगर स्थिति देखें तो हम लोगों को पॉजिटिव दिखाई दे रही। यूँ कह सकते हैं कि ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग लगातार stocks के अंदर हुई है और लगभग दो सौ पचास रुपये के आसपास ये stocks हम लोगों को जाता हुआ दिखाई दिया था। वहाँ से कह सकते हैं कि लगभग नीचे दो सौ दस रुपये की रेंज के आसपास कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। तो देखिए प्रॉफिट बुकिंग कितनी भी हो सकती है, stocks कितना भी ऊपर जा सकता है, इस चीज़ की कोई लिमिटेशंस नहीं होती है। बट अगर मैं नीचे के लेवल की बात करूँ तो मुझे दो सौ रुपये का अहम लेवल निकल के आ रहा है, और अगर मान के चलते हैं कि दो सौ रुपये का लेवल ये क्रॉस कर भी लेता है, बट अगर सस्टेन नहीं करता है तो वापस से रिकवरी करेगा, इस चीज़ की भी जो है श्योरिटी कर सकते हैं। बट अगर वापस से स्टॉक जो है हम लोगों को नीचे जाता हुआ नज़र आता है और वापस से सस्टेन नहीं करता है तो और भी नीचे के लेवल हमें कंपनी के अंदर दिखाई दे सकते हैं। देखिए कह सकते हैं कि अभी बहुत ही इंपॉर्टेंट पड़ाव पर इस समय हमें ये stocks दिखाई दे रहा है। वैसे तो वोलेटिलिटी के हिसाब से बहुत ही शानदार ये stocks हम लोगों को दिखाई दे रहा है। कब एकदम से दो सौ तीस रुपये के लेवल दिखाई दे रहे हैं कुछ पता नहीं है, तो आप इस चीज़ को थोड़ा सा ऑब्जर्व कर सकते हैं। डिलीवरी इसके अंदर बहुत ही कम उठती हुई नजर आती है, बट अगर इंट्राडे के अंदर क्वांटिटी ट्रेड अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं हम लोगों को काफ़ी आकर्षक दिखाई दे रही है। दोस्तों आप जानते हैं कि जिस तरीके से stocks के अंदर हलचल बनी हुई है तो कहीं ना कहीं आपको ये चीज़ ऑब्जर्व कर लेनी चाहिए कि इंट्राडे में भले ही उछल कूद ये हम लोगों को दिखाई दे रहा है, बट अगर शाम के वक्त अगर आप डिलीवरी सिचुएशंस देखते हैं तो कहीं ना कहीं आपको निराशा ही हाथ लगने वाली है। मेरा कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि अगर आप देखिए इसके अंदर जो क्वांटिटी हम लोगों को ट्रेड होती हुई नजर आई है और उसके बाद में जो डिलीवरेबल क्वांटिटी दिखाई दे रही है वो काफ़ी कम दिखाई दे रही है, यानी कि उनकी परसेंटेज अगर यहाँ पर निकाली जाए तो लगभग दस परसेंट के आसपास ही डिलीवरी इसके अंदर उठती हुई नजर आ रही है। कहने का मतलब ये कि जिस तरीके से भारी उछल कूद हमें इस कंपनी के अंदर दिखाई देती है, बट अगर शाम के वक्त देखें तो इसके अंदर कोई भी होल्डिंग करने के लिए तैयार नहीं है। हाँ, गिने चुने दिग्गज हैं, इसके अंदर माल उठाया गया है। अगर आज ही की बात करें तो दो सौ चौदह रुपये पैंतीस पैसे के आसपास ओपन होता हुआ नजर आया। दो सौ सोलह रुपये तक का मूवमेंट हमें इसके अंदर देखने को मिला है। वापस से लगातार गिरावट हुई और कह सकते हैं कि क्लोजिंग हमें नियर बाई लो के आसपास ही हमें दिखाई दे रही है।
देखिए, अगर बावन वीक हाई की बात करते हैं तो लगभग दो सौ तिरसठ रुपये पच्चीस पैसे के आसपास निकल के आ रहा है, जो कि तेईस जून 2020 में बनाया गया था। ये चीज़ भी आपको इग्नोर नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हलचल हमें नीचे के लेवल से पॉजिटिव दिखाई दे रही है, बट जिस तरीके से अभी फ़िलहाल में खबरें कंपनी के अंदर पहले भी आई थी, तो जितने भी खबरें आई हैं अब तक पॉजिटिव खबरों का रुझान हमें कंपनी के stocks में देखने को मिल चुका है। तो हो सकता है कि आगे भी हमें stocks के अंदर मोमेंटम पॉजिटिव दिखाई दे, बट मैं आपको जो बता रहा हूँ दो सौ रुपये का लेवल काफ़ी अहम होने वाला है stocks के अंदर, तो ये चीज़ आपको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करनी चाहिए। और अगर आप इसके अंदर ख़रीदारी करना चाहते हैं लॉन्ग टर्म के साथ में, तो दोस्तों बहुत ही कम क्वांटिटी के साथ में आप इसके अंदर एंट्री कर सकते हैं। ज़्यादा क्वांटिटी खरीदने के बारे में बिल्कुल जो है अपने माइंड से निकाल दीजिएगा, क्योंकि stocks कब एकदम से नीचे लुढ़क जाए कुछ गारंटी नहीं है। तो आप अगर इसके अंदर ज़्यादा पैसा कमाना चाहते हैं तो थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी यानी कि एक दो शेयर्स आप इसके अंदर जो है खरीद सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर वोलेटिलिटी इतनी तगड़ी है कि आपको उतने जो है क्वांटिटी से भी अच्छा खासा पैसा बनता हुआ नज़र आ सकता है। दोस्तों जो पहले से ही इसके अंदर माल उठाकर बैठे हुए हैं तो उनके लिए मैं एक बात बता देना चाहता हूँ कि फ़िलहाल में stocks के अंदर हम लोगों को जो रुझान दिखाई दे रहा है वो पॉजिटिव है। तो stocks अगर गिर भी जाता है तो आपको घबराने वाली कोई ऐसी बात नहीं, आपको सिर्फ इंतज़ार अभी करना पड़ेगा। तो देखिए, अगर मैं सबसे पहले रेवेन्यू की बात करता हूँ तो ये कैंडल आपको दिखाई दे रही होंगी, दिसंबर 2019 की है, काफ़ी बड़ी दिखाई दे रही है। और उसके बाद में हमें ये कैंडल दिखाई दे रही है मार्च 2020 की, तो रेवेन्यू के अंदर जो है गिरावट हमें देखने को मिली थी। उसके बाद जून 2020 के अंदर और भी रेवेन्यू गिरता हुआ नजर आया। सितंबर 2020 में कह सकते हैं कि आपको ये लगभग बराबर दिखाई दे रही है। तो दिसंबर 2020 तक ये हमें बराबर ही दिखाई दी है। तो कहने का मतलब ये कि रेवेन्यू के अंदर जो गिरावट चल रही थी, कहीं ना कहीं उसके अंदर अब हमें ठहराव दिखाई दे रहा है, जो कि एक पॉजिटिव संकेत कंपनी के अंदर माना जा सकता है। अब दोस्तों एक चीज़ आपको समझ लेनी चाहिए कि कंपनी में हमें रेवेन्यू के अंदर तो ठहराव दिखाई दे रहा है, बट कंपनी के जो नतीजे आ रहे हैं फिलहाल में, जो क्वार्टरली रिजल्ट डिक्लेयर हुए हैं, उनके अंदर हमें किस तरीके की सिचुएशंस देखने को मिल रही है। देखिए, अगर अभी हाल फिलहाल के नतीजों का जिक्र करें तो लगभग 2513 करोड़ के आसपास सेल्स हुई थी, जो कि पिछले क्वार्टर में हम लोगों को दिखाई दे रही थी लगभग 2533 करोड़ के आसपास। कहने का मतलब ये है कि पिछले क्वार्टर से गिरावट देखने को मिली है, बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। इससे पहले देखें तो लगभग पच्चीस सौ चौहत्तर करोड़ रुपए के आसपास आपको दिखाई दे रही थी, तो वहाँ से अगर हम देखें तो वहाँ से भी हमें गिरावट ही देखने को मिल रही है। तो आप इस चीज़ को देख सकते हैं कि लगातार जितने भी हमें क्वार्टर दिखाई दे रहे हैं मार्च 2020 से बाद के, लगातार जो है हमें कंपनी की सेल्स में गिरावट देखने को मिल रही है। यही चीज़ आपको कैंडल स्टिक्स में दिखाई दे रही होगी। टोटल इनकम की सिचुएशन देखने की कोशिश करें तो 2514 करोड़ के आसपास आपको दिखाई दे रही थी दिसंबर 2020 में। उसके उससे पहले देखें तो लगभग पच्चीस सौ इक्यासी करोड़ के आसपास दिखाई दे रही थी। इससे पहले देखें तो लगभग पच्चीस सौ अठहत्तर करोड़ रुपए के आसपास दिखाई दे रही थी। तो कहने का मतलब ये कि यहाँ भी आपको जो है गिरावट जैसी स्थिति का ही सामना करना पड़ रहा है। इसी तरीके से दोस्तों बात करते हैं अब नेट प्रॉफिट की, तो तीन सौ उनतीस करोड़ के आसपास निकल के आया था हाल फिलहाल में जो रिजल्ट डिक्लेयर हुए थे। उससे पहले देखें तो 323 करोड़ के आसपास आपको दिखाई दे रहा था। तो कहने का मतलब ये कि नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आया है कंपनी का, अभी जो हाल फिलहाल में नतीजे डिक्लेयर हुए हैं।
इससे पहले देखें तो दो सौ बहत्तर करोड़ के आसपास। तो कहने का मतलब ये है कि अभी फ़िलहाल में कंपनी जिस स्थिति से, जिस सिचुएशन से इस समय जूझ रही है, तो उससे निपटने का प्रयास करेगी। आगे आने वाले दिनों के अंदर अच्छे खासे लेवल्स भी हमें कंपनी में देखने को मिल सकते हैं। देखिए, अब जो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर नतीजे आए हैं उन चीज़ों को भी आपको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर आप इसके अंदर लॉन्ग टर्म में माल उठाने के बारे में सोच रहे हैं तो। सबसे पहले बात करते हैं सेल्स की। तो मार्च 2020 के अंदर जो सेल्स हम लोगों को दिखाई दे रही है वो 13,216 करोड़ दिखाई दे रही है, जो कि पिछले साल से हम लोगों को गिरावट के साथ में दिखाई दे रही है। इससे पहले देखिए तो तेरह हज़ार इकसठ करोड़ के आसपास थी। तो कहने का मतलब ये है कि 2018 से तो सेल्स ज़्यादा है, बट अगर देखें तो मोमेंटम हम लोगों को लो दिखाई दे रहा है पिछले साल से। इससे पहले देखें तो दस हज़ार तीन सौ निन्यानवे करोड़ है, उससे पहले देखें तो आठ हज़ार दो सौ नवासी करोड़ है। तो कहने का मतलब ये कि सेल्स में ओवरऑल देखें तो हम लोगों को पॉजिटिव मोमेंटम दिखाई दे रहा है अगर 2019 को छोड़ दिया जाए तो। टोटल इनकम की बात करते हैं तो 9,255 करोड़ सोलह के अंदर थी, वापस से देखें तो ग्यारह हज़ार, चौदह हज़ार, सत्रह हज़ार, वापस से तेरह हज़ार। तो 2019 ख़राब रहा है कंपनी के लिए। बाकी अगर देखें तो मोमेंटम पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। अब दोस्तों जानने की कोशिश करते हैं कि नेट प्रॉफिट किस तरीके का निकल के आ रहा है। दो हज़ार एक सौ पैंसठ करोड़ के आसपास निकल के आया अभी हाल फिलहाल में। इससे पहले देखें तो चार हज़ार सत्तावन करोड़ था, उससे पहले देखें तो तीन हज़ार आठ सौ पच्चीस करोड़ था, उससे पहले देखें तो लगभग दो हज़ार नौ सौ आठ करोड़ रुपए के आसपास निकल के आ रहा है। तो कहने का मतलब ये है कि प्रॉफिट के अंदर भी गिरावट हमें देखने को मिली है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। तो ये चीज़ भी आपको थोड़ी सी ऑब्जर्व कर लेनी चाहिए। दोस्तों, अगर आप Demat Account ओपन कराना चाहते हैं तो UPSTOX के अंदर Demat Account ओपन करा सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर हम लोगों को जो फैसिलिटी दिखाई दे रही है वो ये है कि ये कंपनी लॉन्ग टर्म में यानी कि डिलीवरी में आपसे किसी भी तरीके का कोई ब्रोकरेज चार्ज नहीं वसूलती है। तो बहुत ही बढ़िया इसका प्लेटफॉर्म हमें दिखाई दे रहा है ज़ीरोधा के बाद में। तो अगर आप इसके अंदर Demat Account ओपन कराना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप सीधे Demat Account ओपन करा सकते हैं। दोस्तों, अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.